बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम का सत्यापन। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है यूपी बोर्ड के लिए। बताना चाहूँगा, इस क्वेश्चन को एक दूसरे रूप में भी पूछ लिया जाता है। किस तरह से पूछा जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। इस क्वेश्चन को पूछने का तरीका इस तरीके से, इस तरह से भी है कि किसी चालक में, किसी चालक में बहने किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर तथा उसमें बहने वाली धारा आई का अनुपात एक नियतांक होता है, अनुगमन वेग के आधार पर सिद्ध कीजिए। इस तरह से पूछ लिया जाता है कि वोल्टेज और धारा का अनुपात अनुगमन वेग से सिद्ध कीजिए नियत होता है। इस तरह से कई बार पूछा गया है बोर्ड में और बच्चे इस डेरिवेशन को समझ नहीं पाते हैं कि वास्तव में ये डेरिवेशन अनुगमन वेग के आधार पर सत्यापन की बात कर रहा है। तो आइए पढ़ते हैं। सबसे पहले हमने मान लिया कि यहाँ पर एक चालक है। देखो, सबसे पहले हम मान लेते हैं क्या है हमारे पास, एक चालक है। इस तरह से ये एक चालक है और हम आपको बता दें चालक के अंदर उपस्थित होते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन। क्या उपस्थित होते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन। जैसे कि ये, जैसे कि ये, ये इस तरह से बहुत सारे मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं जो स्पीड से भागते हैं अपने अनुगमन वेग वीडी से। इस तरफ भाग रहे हैं, मान लेते हैं वीडी अनुगमन वेग से भागते हैं। किससे भागते हैं? वीडी अनुगमन वेग से। और इनकी संख्या है, मान लेते हैं कि एन है, प्रति एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या स्मॉल एन है। ठीक, इसके बाद इसका जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, जो चालक के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्र क्षेत्रफल है वो हमारा ए है। ठीक, आगे बढ़ते हैं अब थोड़े। तो इस तरह से हमारे पास ये चालक है। जब चालक के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन वीडी वेग से चलते हैं तो उसमें धारा उत्पन्न होगी, क्योंकि आवेश के प्रवाह को धारा कहते हैं। तो इस तरह से मान लेते हैं कि चालक में बहने वाली धारा, प्रवाहित धारा कितनी है? आई है। प्रवाहित धारा कितनी है? आई है। तब हमारे पास सूत्र होता है कि आई धारा प्रवाहित हो रही है किसी चालक में, तो फॉर्मूला होता है आई बराबर N E A V D, I बराबर N E A V D. तब हमारा समीकरण नंबर एक बन गया N E A V D. ठीक, अब हम जानते हैं कि जब धारा बह रही है, आवेश है, तो चालक के सिरों के बीच विभवांतर भी हो जाएगा उत्पन्न। तो चालक के सिरों के बीच विभवांतर मान लेते हैं कि वी विभवांतर है।
और इस विभवांतर के कारण एक चुंबकीय क्षेत्र, माफ़ी चाहूँगा, वैद्युत क्षेत्र ई उत्पन्न हो जाता है। क्या उत्पन्न हो जाता है? ई उत्पन्न हो जाता है। तो किसी भी चालक में जो विभव होता है वो किसी चालक का विभवांतर और चालक की लंबाई का अनुपात जो होता है वो वैद्युत क्षेत्र ई के बराबर होता है। तो यहाँ पर लिखा हमने ई बराबर वी अपॉन एल, ई बराबर क्या हो जाएगा? वी अपॉन एल हो जाएगा। ठीक, अगर वैद्युत क्षेत्र है कहीं पर भी तो वैद्युत क्षेत्र के कारण आवेश पर जो बल लगता है वो होता है F बराबर क्यू ई। फॉर्मूला होता है हमारा F बराबर क्यू ई, लेकिन हमने यहाँ लिखा हुआ है ई ई। क्या लिखा है? ई ई। तो ई क्यू का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन, क्यू का मतलब क्या है? एक इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन का आवेश ई होता है, इसीलिए ये बन जाएगा F बराबर ई ई। क्या बन जाएगा? F बराबर ई ई। ठीक, आगे पढ़ाएंगे कि हम जानते हैं कि जब कण गति करता है कोई भी कण, तो उस पर न्यूटन के नियम से F बराबर एम ए बल लगता है। कितना बल लगा? एम ए। ये एम ए बल किसकी वजह से लगा? इस वैद्युत बल की वजह से लगा, ई ई की वजह से। तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे संतुलन की अवस्था में, एम ए बराबर हो जाएगा ई ई के, एम ए बराबर हो जाएगा ई ई के। तो आगे बढ़ते हैं, एम ए बराबर ई ई, तो ई की वैल्यू हम जानते हैं वी अपॉन एल, यहाँ पर हमने लिखी V upon L, small A बराबर हो जाएगा E V upon M L. ये हमारे पास त्वरण आ गया। क्या आ गया हमारे पास? त्वरण आ गया। ठीक, तो ये त्वरण किसकी वजह से आया है अब ये हम पढ़ेंगे। ठीक, तो आपको बता दूं कि वैद्युत क्षेत्र लगाने की वजह से ये त्वरण आ रहा है। अगर वैद्युत क्षेत्र हटा लिया जाए या वैद्युत क्षेत्र नहीं होता चालक के सिरों के बीच, तो फिर क्या रहता? तो इसके ऊष्मीय वेग मान लेते हैं you one थे पहले, ऊष्मीय वेग कितना था? You one था, you to था, डॉट डॉट यू एन था, एन इलेक्ट्रॉन थे तो यू एन वेग थे, ऊष्मीय वेग। जब हम वैद्युत क्षेत्र लगा देते हैं तो इनके वेग में ए टाउ की वृद्धि हो जाती है। किसकी वृद्धि हो जाती है? ए टाउ की, क्योंकि यहाँ पर ए त्वरण है और टाउ समयांतराल है, यानी कि समय है। तो हम जानते हैं कि ए बराबर होता है we upon T, यानी कि वेग परिवर्तन की दर बटे समयांतराल। तो अगर वेग बनाना है तो वेग बराबर ए इंटू टी हो जाएगा, टी का गुणा ऊपर चला जाएगा, यानी कि त्वरण और समय का गुणनफल जो होता है वो वेग के बराबर होता है। समझ में आ रहा है? त्वरण और समय का गुणनफल है वो किसके बराबर है? वेग के बराबर। तो इसीलिए ए टाउ की वृद्धि हो जाती है हर वेग में। पहला वाला कण है you one, पहला वाला सॉरी आवेश है तो उसका क्या है? You one है, तो you one में वृद्धि हो जाएगी ए टाउ वन की।
दूसरे वाले में हो जाएगी you to थी पहले you to वेग सा वैद्युत क्षेत्र लगाने पर ए टाउ की वृद्धि होगी तो ए टाउ टू की वृद्धि हो गई। ऐसे ही dot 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 U N वाले में वृद्धि होगी U N plus A tau N. इस तरह से हमारे पास ये वैद्युत क्षेत्र के लगाने के बाद के वेग, ऊष्मीय वेग आ गए इलेक्ट्रॉन के। अब आगे बढ़ते हैं। औसत ऊष्मीय वेग जो होता है हमारा, औसत ऊष्मीय वेग जो होता है वो हमारा कहलाता है अनुगमन वेग। औसत ऊष्मीय वेग को भी अनुगमन वेग कहते हैं। तो वी डी बराबर हो जाएगा औसत निकालने के लिए सभी वेगों को जोड़ दिया और जितने वेग थे उतने से हमने डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पर हो जाएगा U one plus A tau one plus U two plus A tau three plus U two plus A tau two plus dot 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 U N plus A tau N. यहाँ हो जाएगा वी डी बराबर U N U one plus U two plus U three dot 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 U N. U U एक तरफ कर लिए, प्लस इनमें से ए कॉमन है, यहाँ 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 से ए कॉमन है, तो ए कॉमन ले लिया तो बचेंगे क्या, टाउ वन टाउ टू और plus tau three dot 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 tau N बचे। समझ गए। अब इस एन को अलग कर लिया, एन को इस तरफ लिख लिया, इस तरफ लिख लिया, क्योंकि एलसीएम सेम है तो दोनों तरफ बट जाएगा। तो ये तो हो गया हमारा ऊष्मीय वेग औसत। औसत ऊष्मीय वेग हमेशा किसी भी चालक के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉनों का शून्य होता है, तो ये हुआ ज़ीरो। और ये है समयों का, समयांतरालों का औसत। इस औसत समयांतराल को कहते हैं श्रांति काल। क्या कहते हैं? श्रांति काल। तो ये हो जाएगी पूरी वैल्यू इसकी हो जाएगी टाउ के बराबर, तो ये हो गया ए टाउ। तो वी डी बराबर हमारा आ गया ज़ीरो प्लस ए टाउ। अब हमारे पास वी डी बराबर ए टाउ है। अब टाउ ए की वैल्यू हम पहले निकाल चुके हैं, क्या कितनी है पिछले ए की वैल्यू अभी हमने सॉल्व करी थी, जो ए की वैल्यू है वो है E V upon M L, ये हमने अभी निकाली है E V upon M L. यहाँ पर अगर हम देखना चाहें तो देख सकते हैं, ये हमने E V upon M L निकाली है, E V upon M L, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अब सवाल में, E V upon M L, यहाँ पर E V upon M L हमने रख दी है, तो बचा E V upon M L into tau. अब समीकरण एक में इस वी डी की जो वैल्यू है समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक हमारा क्या है, समीकरण एक है हमारा ये आई बराबर N E A V D, तो N E A V D, V D की वैल्यू रखनी है। अब हमें क्या करना है, वी डी की वैल्यू रखनी है, वी डी की वैल्यू रखते हैं, चलेंगे आगे, बढ़ेंगे आगे। तो वी डी की वैल्यू समीकरण एक है हमारा ये N E A, V D की वैल्यू है E V tau upon M L, E V tau upon M L. अब ध्यान से समझेंगे इस समीकरण को, इसके बाद ये प्रूफ हो जाएगा। बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट डेरिवेशन है ये। यहाँ पर देखिए, ये हमें सिद्ध करना है we upon आई बराबर नियतांक, we upon आई। अब we upon आई बनाने के लिए हमारे पास वी ये रहा इस तरफ, वी ये रहा, ठीक, और आई हमारा ये रहा। तो इस आई को मैं वी के नीचे लाऊँगा। क्या करूँगा, आई को यहाँ पे वी के नीचे लाना है। तो वी के नीचे लाने के लिए हम क्या करेंगे, वी को यहीं रखा रहने दो, आई को नीचे ले आओ इस तरफ, ऐसे करके आई नीचे आ गया। तो आई नीचे आएगा तो यहाँ से एम एल ऊपर चला जाएगा इस तरफ, और ये एन ई स्क्वायर टाउ ये सब इस एम एल के नीचे पहुँच जाएँगे। तो इस तरह से हमारे पास आया वी अपॉन आई बराबर M L upon N E square A tau. अब देखो एम एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है जो बदल नहीं सकता, नियत राशि है। एल चालक की लंबाई है, बदल नहीं सकती, ये भी नियत राशि है। स्मॉल एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या है जो बदल नहीं सकती, ये भी नियत राशि है किसी चालक के अंदर। स्मॉल ई एक इलेक्ट्रॉन का आवेश है, ये भी नियत राशि है, ये भी नहीं बदलेगी। और कैपिटल ए चालक का क्षेत्रफल है अनुप्रस्थ काट का, ये भी नहीं बदलेगा। तो ये सारी चीज़ें क्या है, नियत राशि हैं। किंतु अकेला यहाँ पर ये रह गया टाउ। टाउ नियत राशि नहीं है, टाउ निर्भर करता है टेम्परेचर पर। अगर टेम्परेचर कम हुआ तो टाउ बढ़ जाएगा, टेम्परेचर ज़्यादा हुआ तो टाउ घट जाएगा। तो यानी कि वी अपॉन आई नियत नहीं हो सकता जब तक कि टाउ नियत ना हो। तो टाउ नियत कब रहेगा, जब ताप नियत हो। तो यहाँ पर हम बताएँगे जब ताप नियत होगा तो टाउ भी नियत रहेगा। अतः वी अपॉन आई बराबर नियतांक, यही ओम का नियम है कि अगर टेम्परेचर किसी भी चालक की भौतिक अवस्था जैसे ताप इत्यादि में कोई परिवर्तन ना किया जाए तो चालक के सिरों के बीच विभवांतर और उसमें बहने वाली धारा का अनुपात एक नियतांक होता है। इस तरह से हमने ये सिद्ध कर दिया ओम के नियम का सत्यापन। बच्चों अगर आपकी समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके बताएँ, अगर दिख नहीं रहा साफ तो बताएँ, आवाज़ में कोई प्रॉब्लम हो तो बताएँ, ठीक है। और आ, समझ में नहीं आए तो बेटा दोबारा से कोशिश करो, दोबारा समझो इसको और लिख लिख के थोड़ी सी प्रैक्टिस करो। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। और बेटा वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और यूपी बोर्ड का तुम्हारा एग्ज़ाम आने से पहले अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल मैं अपलोड करूँगा और इम्पोर्टेंट डेरिवेशन अपलोड करूँगा, तो चैनल देखते रहिए मेरा Omveer tyagi physicist, ठीक है बेटा। अगर कोई न्यूमेरिकल पूछना है, कुछ भी परेशानी हो तो मेरे इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, nine seven five eight seven double two triple four, ये मेरा नंबर है। तो इस पर तुम लोग मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। कोई भी क्वेरी, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा हो, कोई न्यूमेरिकल या थ्योरी कुछ भी आप पूछ सकते हैं बेझिझक, ठीक है। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।